हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मैं 6 जिन्दा कार्तूस बरामत कर स्कॉर्पियों को जब्त कर NDPS Act में मामला दर्च किया गया है थाना अधिकारी सूरजपान सिंग रनावत उपनिरिक्षक बागोडा ने बताया कि जिला पुलिस अधिक्षक हिमंत अभिलाज टाक एडिशनल S.P. सतिये इंद्रपाल सिंग वा भीनमाल डिप्टी लाबूराम चौधरी के निर्देशन में अवैत मादक पदारतों की रोगताम वा बरामत की को लेकर चलाय चारहे अभियान की तहट मुगवीर इतला पर मन थाना दिकारी दादल गाओं में नाकाबंदी की तो उस दोरान तिलोडा की तरफ से आई बिना नंबर की स्कॉर्पियों को रुखाने का इशारा किया मगर चालाग में नाकाबंदी तोड़ कर वाहन को दादल की तरफ भगा ले गया पीचा करने के दोरान पुलिस थाने से पूर्वो में एस आय लुंदान चारण में जापता जो धुमबढ़िया की ओर जाने से तता स्पेशल टीम के प्रभारी सुरेश बारोलिया उपने रिक्षक में जापता नरसाना धुमबढ़िया की तरफ सामने आकर नाकाबंदी कर जिस पर नाकाबंदी की सरहत नरसाना में पक्की रोड के पास स्कॉर्पियों वाहन के आगे का बाया टायर ब्लास्ट होने से स्कॉर्पियों को मौके पर छोड़ कर चालक वो उसके पास बैटे व्यक्ति उतर कर भागने लगे जिनने पीचा कर रही सूरजभान उपनिडिक्षक में जापता के द्वारा दोनों व्यक्तियों को दस्तयाप कर स्कॉर्पियों की तलाशी लेने पर अवैद दोड़ा पोस कट्टों में भरा मिला जिस पर बार्ड मेर जिले के भाना मगरा पुलिस थाना सिंदरी निवासी च स्कॉर्पियों में 18 प्लास्टिक के कट्टों में भरे अवैद दोड़ा पोस का वजन करने पर 270 किलो होना पाया जाने से जब्त कर वाहन बरामत किया गया है पुलिस ने NDPS वो आम्स आक्ट में मुकदमा दर्च कर लिया है ये थे टीम में शामिर सूरजभान सिंग उपनिर एक शक मोंगा राम हैट कॉंस्टिपल मनोहर सिंग मुकेश जैसा राम महेश मौजूद थे जागरुक टेवी के लिए बागोडा से रिदमलतान राव की रिपोर्ट